इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि प्रोडक्शन कैसे होगी Blood Cells की from a single cell, that is P H S C pluripotent haematopoietic stem cell. ये बोन मेरो में पड़ा होगा और ये फर्दर डिवाइड होगा हमारे पास और फिर हम पूरे Blood Cells प्रोड्यूस होंगे। तो हमारे पास जो पी एच एस सी है जिसको हम कहते हैं प्लूरिपोटेंट हेमाटोपोइटिक सेल, ये फर्दर डिवाइड होगा। स्टेम सेल्स ऐसे सेल्स को कहते हैं जो कि जब फर्दर डिवाइड करें तो अपनी जैसी एक कॉपी बना लें ताकि उनकी ग्रोथ जो है वो मेंटेन रहे। तो ये जो पी एच एस सी एक स्टेम सेल है जो कि डिवाइड होगा सी एफ यू एस में, यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट स्प्लीन में, एल एस सी में, लिम्फोइड स्टेम सेल्स में और पी एच एस सी में। और ये जो होगी इससे हमारे पास क्या होगा, इसकी ग्रोथ जो है वो मेंटेन रहेगी। अब ये जो हमारे पास सी एफ यू एस यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट स्प्लीन है, ये फर्दर डिवाइड होगा तीन में, सी एफ यू बी यानी colony forming unit blast, C F U G M यानी colony forming unit granulocytes monocytes, और तीसरी जो डिवीजन होगी वो किसमें होगी, कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट मेगाकैरियोसाइट्स। अब ये जो ब्लास्ट वाला होगा ये हमारे पास कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट एरिथ्रोसाइट्स बना लेगा, यानी इसके बाद स्टेप्स होंगे और एंड में हमारे पास एरिथ्रोसाइट बन जाएगा। अब ये जो जिसमें आ जाएगा granulocytes, colony forming unit granulocytes और मोनोसाइट्स, इनके नाम से पता चल रहा है क्या बनेंगे, ये बनाएंगे ग्रेनुलोसाइट्स या और मोनोसाइट्स। ग्रेनुलोसाइट्स की तीन टाइप्स होती हैं, बेन वाला निमोनिक आपने याद रखना है, यानी बेजोफिल्स, एजिनोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स, और जबकि जो मोनोसाइट्स है ये भी इसी से प्रोड्यूस होंगे। उसके बाद जो है कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट मेगाकैरियोसाइट्स हमारे पास आगे जाके प्लेटलेट्स बना लेंगे। लिम्फोसाइट्स ये उसकी कंप्लीट होगी। अब हमारे पास जो दूसरा सेल्स से कौन से लिम्फोइड स्टेम सेल्स, ये फर्दर डिवाइड होंगे टू सेल्स में, एक होगा टी लिम्फोसाइट्स और दूसरा होगा बी लिम्फोसाइट्स। और हमारे पास जो पी एच एस सी है वो फर्दर हमारे पास इस तरह ये डिवीजन कंप्लीट करेगा। अब ये जो पी एच एस सी ये डायरेक्ट इसमें कन्वर्ट नहीं होगा सी एफ यू एस में, बल्कि पहले एक स्टेज आएगी जिसको कहेंगे ये P H S C inactive stage में होगा, इसको पहले एक्टिव करेगा, एक हमारे पास स्टिमुलस आएगा एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन, वो कन्वर्ट करेगा पी एच एस सी को कमिटेड स्टेम सेल में, और फिर बाद में जाके ये डिवीजन होगी। ठीक है, इस वीडियो में अब इतना ही पढ़ लेंगे।